Hello everyone, welcome back to Current Affairs by Ravi YouTube channel and this is Aditi. और आज के इस 10 मिनट शो में जो है मैं आपको भारत में वर्तमान में कौन क्या है 2024 से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाऊंगी एकदम UPDATED LIST के साथ। तो चलिए इंपॉर्टेंट सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए झारखंड के जो नए मुख्यमंत्री बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Champai Soren जो हैं ये झारखंड के नए चीफ मिनिस्टर बन गए हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Anish Shah. Image के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं, ये हैं अनीश शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौवीं बार बिहार के जो मुख्यमंत्री बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Nitish Kumar जो है फ्रेंड्स ये लगातार नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री बन गए हैं। अब मैं आपको टॉप छह राज्यों के नए मुख्यमंत्रियों के बारे में बता देती हूँ जिनकी की अभी हाल फिलहाल में ही नियुक्ति की गई है। तो देखिए मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं मोहन यादव जो कि बीजेपी पार्टी के हैं। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बन गए विष्णुदेव साय। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं भजन लाल शर्मा। वहीं बात करें मिजोरम के नए मुख्यमंत्री की, वो बन गए हैं लाल दुहोमा। तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं फ्रेंड्स रेवंत रेड्डी जो कि कांग्रेस पार्टी से हैं और पंजाब के नए मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान जो कि आप पार्टी के हैं। नेक्स्ट है आपका बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी कि बीएसई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का आपका क्या रहेगा? Option number C Pramod Agarwal को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में जो भारत के फ्रेंड्स विदेश मंत्री हैं उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number A S Jaishankar जो है फ्रेंड्स ये वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत के जो नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस बने हैं उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Anil Chauhan. Anil Chauhan जो है ये भारत के नए सीडीएस बन गए हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, भारत के जो पहले सीडीएस थे फ्रेंड्स उनका क्या नाम था? Right answer is option number C Bipin Rawat ji. Next question, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली जो पहली महिला बनी है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा option number B Neena Singh जो है फ्रेंड्स की सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली पहली महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो रेलवे बोर्ड की जो पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बन गई उनका क्या नाम है? Right answer is option number A Jaya Verma Sinha. Image के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी के जो सीईओ बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D Raghuram Iyer जो हैं ये आईओसी के नए सीईओ बन गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया? तो फ्रेंड्स केंद्र सरकार ने जो है डॉक्टर अरविंद पनगड़िया जी को जो है सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष नियुक्त करा है। Option number B correct answer रहेगा। इमेज के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के जो महानिदेशक बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Daljit Singh Chaudhary जो है फ्रेंड्स ये एसएसबी के नए महानिदेशक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में जो है वो किसे नियुक्त किया गया है? Right answer is option number C Anil Kumar Lahoti ji को फ्रेंड्स भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है आपका रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रो, जो कि इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी का नाम है, इसके जो नए प्रमुख बने फ्रेंड्स उनका नाम है Ravi Sinha. Option number B correct answer रहेगा। नेक्स्ट है आपका केंद्र सरकार ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि सीआरपीएफ का जो महानिदेशक है जिसे कि डीजी कहा जाता है, डायरेक्टर जनरल, ये किसे नियुक्त किया? तो फ्रेंड्स सीआरपीएफ के जो नए डीजी बन गए हैं वो बन गए हैं Anish Dayal Singh ji. Option number B A is the correct answer. Next है आपका क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने जो है फ्रेंड्स भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी का जो नया महानिदेशक नियुक्त करा है वो किसे करा है? तो option number B right answer रहेगा, राहुल रसगोत्रा जो है फ्रेंड्स कि आईटीबीपी के नए महानिदेशक बन गए हैं। नेक्स्ट है आपका भारत के जो पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त यानी कि सीआईसी बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number A Hiralal Samariya. Next important question, Maharashtra की पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस वो कौन बनी? तो फ्रेंड्स महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी बन गई हैं Rashmi Shukla ji. Option number A is the correct answer. Next question है, जनवरी 2024 में किसे सुप्रीम कोर्ट के जो है चौंतीसवें न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? Right answer is option number A justice Prasanna V Varale ji को। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा मंत्रालय के जो नए महानिदेशक बने फ्रेंड्स वो कौन बने? Right answer is option number A Sameer Kumar Sinha जो हैं ये रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक बन गए हैं। नेक्स्ट आपका विदेश मंत्रालय के जो नए प्रवक्ता बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? Option number A Randhir Jaiswal. और इसी के साथ मैं आपको बता दूं जो करंट में भारत के विदेश मंत्री हैं उनका नाम है सुब्रमण्यम जयशंकर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका भारत के जो नए महासर्वेक्षक बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer option number D रहेगा हितेश कुमार एस मकवाना जो है ये भारत के नए सर्वेक्षक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के जो 28वें महानिदेशक बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D Raghu Srinivasan ji.
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Manoj Yadav. Next question, Bharat के जो सोलिसिटर जनरल बने हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Tushar Mehta. Option number C जो है करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है आपका भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के जो 25वें नंबर के महानिदेशक बने हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Rakesh Pal. Next है केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के जो नए निदेशक बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Praveen Sood. Next question, राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान जो अध्यक्ष है फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Rekha Sharma. Rekha Sharma जो है ये राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है आपका, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि सीसीआई की जो पहली महिला अध्यक्ष है फ्रेंड्स, वो कौन बन गई है? Right answer option number C रहेगा रवनीत कौर। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, नीति आयोग के जो नए सीईओ बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number A B V R Subrahmanyam ji जो है ये नीति आयोग के नए सीईओ बन गए हैं। नेक्स्ट इज राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के जो नए अध्यक्ष बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number C K V Shaji. Next important question, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Sameer V Kamat. Next question, Bharat की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है द्रौपदी मुर्मू जी और ये जो है भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं और संथाल जनजाति से इनका संबंध है। और फ्रेंड्स द्रौपदी मुर्मू जी जो है ये पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति हैं हमारी। इसी के साथ आपको पता होना चाहिए जो करंट में हमारे उपराष्ट्रपति हैं उनका नाम है जगदीप धनखड़ जी और ये चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारत के जो नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल बने उनका क्या नाम है? Right answer is option number A R Venkataramani. R Venkataramani जो है फ्रेंड्स ये भारत के सोलहवें नंबर के महान्यायवादी हैं। नेक्स्ट इज भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने? Right answer option number B रहेगा आपका राजीव कुमार जो है ये भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। वहीं बात करें अगर हमारे उपचुनाव आयुक्त की फ्रेंड्स उनका नाम है अजय भादु और निर्वाचन आयुक्त हैं हमारे दो अनूप चंद पांडे और Arun Goyal. Next important question है आपका, भारतीय थल सेना के जो नए प्रमुख बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर बी रहेगा मनोज पांडे जो हैं ये भारतीय थल सेना के नए प्रमुख बन गए और इसी के साथ भारतीय थल सेना के फ्रेंड्स नए उप प्रमुख भी बने हैं जिनका नाम है उपेंद्र द्विवेदी। नेक्स्ट है आपका संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के जो नए सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number B Sheelvardhan Singh को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी की अध्यक्षता कौन, अध्यक्ष जो है वो कौन है? Right answer is option number D Madhabi Puri Buch. Next question, Bharat के जो पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं फ्रेंड्स, जो कि जिसे सीजेआई बोला जाता है, ये कौन है? तो ये है धनंजय जसवंत चंद्रचूड़, यानी कि option number D is the correct answer. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के जो अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? तो right answer is option number C S Somanath. Next question, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के जो फ्रेंड्स नए अध्यक्ष बने हैं उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Roger Binny. Option number A is the correct answer. Next question है, भारत के नए लेखा महानियंत्रक यानी कि सीजीए कौन बने? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B S S Dubey. और ये जो है ये भारत के अट्ठाईसवें नंबर के लेखा महानियंत्रक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका रहेगा option number A doctor Manoj Soni. Next question है, बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन बने? तो फ्रेंड्स बाईसवें लॉ कमीशन के जो अध्यक्ष हैं वो बन गए हैं न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी, यानी कि option number B is the correct answer. NITI Aayog के जो नए उपाध्यक्ष बने फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D Suman K Bery. Next question, Akhil Bharatiya football महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? Right answer is option number A Kalyan Chaubey. Next question है, राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने? तो फ्रेंड्स इनका नाम है Pramod Chandra Modi. Next question, Indonesia के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? Right answer is option number B Prabowo Subianto जो है फ्रेंड्स ये इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका Institute of Chartered Accountants of India के नए अध्यक्ष कौन बने? Right answer is option number B Ranjit Kumar Agarwal. और वहीं बात करें friends Institute of Chartered Accountant of India के उपाध्यक्ष की, तो उनका नाम है चरणजोत सिंह नंदा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, इसके बाद मैं आपसे वन क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी। तो बिहार विधानसभा के जो नए अध्यक्ष बन गए हैं फ्रेंड्स वो बन गए हैं नंद किशोर यादव जी। आप इमेज के थ्रू भी इन्हें देख सकते हैं। इसी के साथ हमारा टेन मिनट का जो वर्तमान में कौन क्या है का शो था वो यहीं पे खत्म होता है। टेन मिनट शो हमारा यहीं पे खत्म होता है। अब मैं आपसे वन क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। तो भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने? फोर ऑप्शंस आपके पास है। राइट आंसर आपने कमेंट सेक्शन में लिख देना है। तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो कंप्लीट होती है। अब आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.